दोस्तों, मान लीजिए कल मेरा बर्थडे है और जाहिर सी बात है मेरे दोस्त, मेरे पहचान वाले, मेरे रिश्तेदार मेरे व्हाट्सएप पर मुझे बर्थडे विश भेजेंगे। तो मैं अगर सिर्फ उनको इस तरह से thanks और स्माइल भेजूंगा तो कुछ खास नहीं लगेगा और मुझे भी कुछ खास नहीं लगेगा। तो इससे बेहतर अगर मैं कुछ अच्छा सा thanks वाला पोस्टर बनाऊँ तो उनको भी पसंद आएगा। ये देखिए इस तरह से thank you वाला पोस्टर जो मैंने यहाँ पर बनाया है और एक मेरा इसमें फ़ोटो है, तो उनको भी अच्छा लगेगा कि बर्थडे विश करने के बाद राकेश भाई ने इस तरह से मुझे रिप्लाई किया। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि thank you वाला पोस्टर कैसे बनाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राकेश और स्वागत है आपका Universe Of Rakesh YouTube channel में। तो चलिए आज जानते हैं कि thank you वाला पोस्टर कैसे बनाते हैं। दोस्तों, प्ले स्टोर से हमें सबसे पहले ये जो एप्लीकेशन है इमेज डाउनलोडर, ये एप्लीकेशन हमें डाउनलोड करना है। ठीक है, इमेज डाउनलोडर। और इसके बाद यहाँ पर सर्च बॉक्स में टाइप करना है thank you. मैंने ऑलरेडी टाइप किया है। ठीक है, तो thank you वाले जो भी इमेजेस होंगे वो आपके सामने यहाँ पर इस तरह से दिखाई देंगे। तो आपको जो इमेज पसंद है वो आप ओपन करेंगे। चलिए इस तरह से हम देखते हैं एक एक। ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे इमेजेस है thank you वाले। जो आपको पसंद है वो अगर आपको डाउनलोड करना है तो ये जो सिंबल है डाउनलोड का, इस पर आप क्लिक करेंगे। चलिए मैं और देखता हूँ। ठीक है, ये मुझे सही लग रहा है तो मैं इस इमेज को यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड करता हूँ। ठीक है, डाउनलोड कंप्लीट, डाउनलोड हो चुका है दोस्तों। तो अब आएंगे पिक्सल लैब इस एप्लीकेशन में। दोस्तों ये भी आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। ये देखिए पिक्सल लैब एप्लीकेशन। ठीक है, पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। दोस्तों हमें यहाँ पर कुछ भी टाइप नहीं करना है। देखिए हमें जो हमने जो एक इमेज डाउनलोड की है वो यहाँ पर अपलोड करनी है और हमारा एक फ़ोटो हमें अपलोड करना है। तो चलिए पहले इस न्यू टेक्स्ट को डिलीट करते हैं। तो डिलीट करने के लिए ये देखिए यहाँ पर एक सिंबल है डिलीट का, उस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, ओके करेंगे और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे। ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करने के बाद ट्रांसपेरेंट, ये देखिए इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ट्रांसपेरेंट। ठीक है, इस पोस्टर के साइज़ दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखने के लिए देखिए यहाँ पर जो थ्री डॉट है इन पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद इमेज साइज़ ये रहा, इस पर क्लिक करेंगे तो आप साइज़ यहाँ पर देख सकते हैं, विड्थ वन टू एट ज़ीरो है और हाइट भी वन टू एट ज़ीरो है और एक्सेप्ट रेशियो वन इस टू वन। ठीक है, तो इस तरह से ऑलरेडी मैंने सिलेक्ट की है, ओके करेंगे। तो अब सबसे पहले हमें वो जो हमने इमेज डाउनलोड की है उसे प्लस आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर अपलोड करना है। मैंने यहाँ पर प्लस पर क्लिक किया और फ्रॉम गैलरी, ठीक है, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे, गैलरी ओपन हो जाएगी और हमने जो अभी इमेज डाउनलोड की है वो यहाँ पर अपलोड करेंगे। ठीक है, तो ये रही वो इमेज, ये देखिए thank you वाली यहाँ पर आ चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पर मुझे ये राउंड शेप में चाहिए, ये देखिए इसका जो राउंड शेप है, ये देखिए मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। ठीक है, मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो इस तरह से ये आ रहा है। इसको मैं ओके करूँगा। ओके करने के लिए यहाँ पर जो टिक ऑप्शन है ये देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ये आ चुका है। और इसकी जो साइज़ है thank you की वो मैं यहाँ पर बढ़ाना चाहता हूँ तो इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मैंने क्लिक किया, इस तरह से लेफ़्ट साइड पर स्वाइप करेंगे और ये जो रिलेटिव साइज़ है इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों। ये देखिए, ठीक है, मैंने यहाँ पर रिलेटिव साइज़ पर क्लिक किया और इसको फुल करेंगे इस तरह से देखिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर टिक पर क्लिक करेंगे, ये रहा। ठीक है, मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया और बाद में दोस्तों ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और जो मैग्नेट दिया गया है यहाँ पर, ये देखिए ये ऑप्शन है मैग्नेट वाला, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इस तरह से हम इस इमेज को पकड़कर सेंटर में लाएंगे। ठीक है, ये सेंटर में आ चुका है। अब दोस्तों हमें सिर्फ यहाँ पर हमारा एक फ़ोटो लाना है, तो हम फ़ोटो लाने के लिए फिर से प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर है। ठीक है, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर भी आपका फ़ोटो है उसे सिलेक्ट करेंगे और पिक्सल लैब में अपलोड करेंगे। तो दोस्तों ये रहा मेरा वो फ़ोटो, ये देखिए मैंने इस पर क्लिक किया, फ़ोटो यहाँ पर आ चुका है। टिक पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर चेक मार्क पर नीचे राइट साइड पर, और थोड़ा सा इस फ़ोटो की जो साइज़ है वो छोटी करेंगे इस तरह से, और आप जहाँ पर भी इसे रखना चाहते हैं वहाँ रख सकते हैं इस तरह से, देखिए। ठीक है। तो दोस्तों मैंने ये जो थैंक यू वाली जो इमेज ली वो मुझे पसंद आई। आपको जो इमेज पसंद आए वो आप वहाँ से डाउनलोड करेंगे इमेज डाउनलोडर से दोस्तों। ठीक है, ये देखिए बहुत सारी इमेजेस है, आप कौन सी भी इमेज यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। फिर से जाएंगे पिक्सल लैब पर। तो दोस्तों इस तरह से थैंक यू का जो भी एक पोस्टर है वो बन चुका है, एकदम नॉर्मल, कुछ ज़्यादा मैंने इसमें एडिटिंग नहीं की है। तो लास्ट में दोस्तों इसे सेव करने के लिए देखिए पहले तो मैं यहाँ पर इस तरह से इस ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो अच्छे से इमेज दिखेगी हमें। ये देखिए, ठीक है, इस तरह से हमारी इमेज बन चुकी है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए दोस्तों ये जो सेव ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे, मेमोरी कार्ड का जो सिंबल दिया गया है, और सेव एज इमेज इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद कस्टम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, कस्टम पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और अल्ट्रा जो बॉटम है देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे अल्ट्रा पर, और इसके बाद सेव टू गैलरी इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ठीक है, इमेज सेविंग हो रही है, इमेज सेव हो चुकी है दोस्तों।
पापा ने तुम जैसे कंगाल से शादी करा के।
तो आप यहाँ पर अभी देख सकते हैं इमेज आपकी गैलरी में आ चुकी होगी, ये देखिए, तो ये है वो इमेज। ठीक है, देखिए आप इस तरह से दिख रही है। तो एकदम सिंपल तरीका है दोस्तों थैंक यू का पोस्टर बनाने का। ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर आप पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।